जब टेलीविजन चैनलों पर बहस की शुरुआत हुई, जैसा आशीष जी ने भी बताया कि एक दौर वो भी था जब बिल्कुल पॉलिटिकल चीजों को, पॉलिटिकल रिपोर्टर को भी एकदम किनारे कर दिया गया था। जब धीरे-धीरे पॉलिटिक्स की वापसी हुई तो इसी तरह से डिबेट्स की भी, पॉलिटिकल डिबेट्स की भी चैनल पे शुरुआत हुई। और मैं मानता हूं कि टेलीविजन चैनल्स पे जो पॉलिटिकल डिबेट्स की शुरुआत थी वो एक अच्छी शुरुआत थी, क्योंकि उल्टी सीधी खबरें या सांप सांप और बिच्छू की लड़ाई और स्वर्ग की सीढ़ी और इन सबको देखने से अच्छा है कि आप एक पॉलिटिकल डिबेट देखें। लेकिन ये बात बिल्कुल पीयूष जी जैसे आपने कहा ठीक कहा कि जो टीवी जो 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 टीवी बहस हैं टेलीविजन चैनल्स की, उनका स्तर लगातार गिर रहा है। उसका कारण एक बहुत बड़ा ये है, उसके कारण हम टेलीविजन को तो हम थोड़ा दोष जरूर दे सकते हैं, लेकिन उसका एक बड़ा जिम्मेदार, उसके लिए एक बड़ा जो फैक्टर है वो हम राजनेताओं को भी हमें देना चाहिए। क्या आप सोचिए कि वाजपेयी जी जब तक वाजपेयी जी का एक दौर था और उस समय के राजनेता जो थे वो आप उस वक्त संसद में देखिए, संसद में बहस भी कैसे होती थी। सोमनाथ चटर्जी और प्रणव दा और देखिए सोमनाथ चटर्जी वामपंथी नेता थे, प्रणब मुखर्जी कांग्रेस के थे, अटल बिहारी वाजपेयी और आडवाणी जी बीजेपी के नेता थे। उस वक्त आप संसद में देखिए किस तरह की बहस, किस तरह की डिबेट्स होती थी। और आज आप संसद में देखिए किस तरह की डिबेट्स होने लगी हैं, आज आप संसद में देखिए किस तरह की चीजें होने लगी हैं, राजनेताओं को देखिए किस तरह के बयान देने लगे हैं। नीतीश जी ने आज जो बयान दिया, मतलब नीतीश जी का आज आज सुबह से एक बयान चल रहा है, आप सोचिए नीतीश जी इस तरह की बयान दे पाएंगे? मतलब ये ठीक है उनका भाव कुछ भी रहा हो कि बेटियों को उन वो महत्ता देने की बात कर रहे थे, लेकिन उस बीच उन्होंने जिस तरह का एक निजी हमला कर दिया, आप सोचिए नीतीश जी जैसे व्यक्ति इस तरह की बयान दे रहे हैं, तो ये दरअसल हो ये रहा है कि आज की तारीख में जो पॉलिटिक्स है उसमें इतनी कटुता आ गई है, इसमें इतनी ज्यादा एक दूसरे के प्रति नफरत आ गई है। उस कटुता, उस नफरत के कारण वो कटुता नफरत जो है अब प्रवक्ताओं के डिबेट में दिखने लगी है, वो कटुता वो नफरत अब एक दूसरे से बात करने में दिखने लगी है, संसद की बहस में दिखने लगी है। और वही चीज हम देख रहे हैं कि वही चीज अब टेलीविजन चैनल्स पर भी आ गई है। इसका स्तर देखिए, एक देखिए इसका ये इसके लिए अगर हम टीवी चैनल वाले, हालांकि ऐसा कतई होगा नहीं क्योंकि उसका उस, लेकिन मैं फिर भी कह रहा हूं, अगर हम टीवी चैनल वाले ये सोच लें कि भाई हम अपने कार्यक्रमों में जो लोग गलत शब्दों का इस्तेमाल करते हैं, जो लोग आ, कुछ लोग तो आजकल गाली गलौज भी करने लगे टीवी पर, जो लोग गाली गलौज करते हैं ऐसे लोगों को हम टीवी चैनल की डिबेट में नहीं बुलाएंगे। अगर ऐसा तय कर लें तो हम स्तर को सुधारने की दिशा में बढ़ सकते हैं।